दिल्ली हरियाना यूपी मध्यप्रदेश और गुजराज समेद पेट्रॉल डीजल के बढ़ते दामू पर कॉंग्रिस का देश्वयापी प्रदर्शन राहूल गांधी का पीम पर हमला कहा 22 बार दाम बढ़ा कर तोड़ी आम आदमी की कमर सरकार तुरंद घटाए एकसाइज तुति कुरीन में पिता पुत्र की कस्टडी में हुई मौत पर मतरास हाई कोट ने कहा सीबी आई से चांच कराने में कोई आपत्ती नहीं मगर तमिल्लाडू सरकार के फैसले पर हस्तक शेप नहीं करेंगे पाकिस्तान के कराची में स्टॉक एकस्चेंज की बिल्डिंग पर आतंकी हमले की बलूच लिबरेशन आर्मी ने लिज़ जिम्मेदारी हमले में चारो आतंकी धेर पांच नागरिकों की भी हुई मौत 24 घंटे में फिर कोरोना के तकरीबन 20,000 मामले आए और 380 मौतें कुल संक्रमित मरीजों की संख्या 5,5 लाग के करीब पहुची भारत चीन सीमा विवात के बीच राजस्तान के सीम अशोग गहलोत का पीए मोधी पर हमला कहा मोधी पहले प्रधानमंत्री जिनके बयान का चीनी सरकार और मीडिया ने स्वागत किया असम कितेई जिलों में बाहर से हाहकार अब तक 18 मौतें और 9 लाग से ज्यादा लोग प्रभावित कश्मीर घाटी के अनंतनाग में मुढभेड में 3 आतंकी मारे गए एक ए 47 और दो पिस्टल बरा मंद लाल जी टंडन की तबियत खराब होने पर यूपी की राज़िपाल आनंदी बेन पटेल को मध्यप्रदेश के राज़िपाल का प्रभार मिला और संयुक्त अरब अमिरात ने पाकिस्तान से आने वाली सभी उडाने रद की कहा सभी यात्रियों की कुरोना जाँच का इंतिजाम करे पाकिस्तान